हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS_OFFICIAL में। जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसके पिछले क्लासेस में सेंस ऑर्गन के चार parts eyes, ears, nose and tongue के बारे में डिटेल से डिस्कशन कर चुके हैं। आज हम लोग सेंस ऑर्गन के पांचवा यानी अंतिम पार्ट स्किन यानी त्वचा के बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। स्किन यानी त्वचा। त्वचा शरीर का बाहरी आवरण है। यह शरीर की सुरक्षा का पहला बाहरी कवच है। त्वचा हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है, यानी skin is the largest organ of our body. Exam में बहुत बार यह क्वेश्चन पूछता है कि शरीर का सबसे बड़ा अंग क्या है, तो शरीर का सबसे बड़ा अंग स्किन हो जाएगा। लेकिन इसी क्वेश्चन कर घुमाकर पूछेगा कि शरीर में सबसे बड़ा अंग क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा लीवर। शरीर में सबसे बड़ा अंग लीवर होता है और शरीर का सबसे बड़ा अंग क्या होता है, स्किन यानी त्वचा हो जाएगा। ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। स्किन यानी त्वचा के अध्ययन को डर्मेटोलॉजी कहते हैं। यह एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह एग्जाम में बहुत बार पूछता है कि त्वचा यानी स्किन के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो स्किन के अध्ययन को डर्मेटोलॉजी कहते हैं। अब हम लोग स्किन के फंक्शन को पढ़ेंगे। पहला फंक्शन है प्रोटेक्शन यानी रक्षा करना। स्किन हमारा कैसे रक्षा करता है हमारे शरीर को? कीटाणुओं से। बाहरी अगर कीटाणु हमारे स्किन के द्वारा अंदर प्रवेश करते हैं तो उस कीटाणुओं को हमारे स्किन में लाइसोजाइम नामक लिक्विड पाया जाता है। यह क्या करता है, हमारे शरीर में जो कीटाणु रहते हैं प्रवेश करते हैं स्किन के द्वारा, उसको लाइसोजाइम क्या करता है, मार डालता है। तो इस तरह प्रोटेक्शन करता है कौन, स्किन कीटाणुओं से। संग संग अल्ट्रावायलेट रे यानी जो यूवी रे होती है, जो पराबैंगनी किरणें सूर्य के प्रकाश से आती है, वो हमारे शरीर में स्किन कैंसर उत्पन्न कर सकती है। इससे रक्षा करने का काम मेलानिन करता है। मेलानिन क्या होता है, यह मेलानिन हमारे त्वचा की बाहरी परत Epidermis में पाई जाती है। मेलानिन क्या होता है, हमारे त्वचा का रंग को प्रदान करता है। जिसके शरीर में मेलानिन की संख्या ज़्यादा पाई जाएगी वह अधिक काले रंग के होते हैं, और जिनके शरीर में मेलानिन की मात्रा कम पाई जाती है उसका शरीर रंग गोरा होता है। यानी जो मेलानिन होता है ये सूर्य से आ रही किरणें, जो अल्ट्रावायलेट रे है, यूवी रे है, पराबैंगनी किरणें हैं, इससे हमारे शरीर को रक्षा करता है। किससे, जो स्किन कैंसर उत्पन्न हो जाता है जो यूवी रे से, इससे मेलानिन क्या करता है, हमारा स्किन में प्रोटेक्शन करता है। तो ये आपने प्रोटेक्शन के बारे में समझ गए, स्किन हमारा कैसे प्रोटेक्शन करता है, लाइसोजाइम से कीटाणुओं को मारकर। और मेलानिन क्या करता है, अल्ट्रावायलेट रे जो किरण है, इससे आने वाली जो किरण है सूर्य के किरण से अल्ट्रावायलेट रे, इससे बचाता है कौन, मेलानिन। अब नेक्स्ट है टेम्परेचर यानी तापमान। तापमान में से कैसे रक्षा करता है, यह हमारे शरीर के तापमान को भी नियंत्रित करता है।
हमारे शरीर का जो तापमान होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 फ़ारेनहाइट होता है। इसमें यह काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करने के लिए। हालांकि जो मुख्य रूप से रक्त रक्त जो होता है वो हमारे शरीर का तापमान को नियंत्रित करता है, लेकिन जो ये स्किन है, हमारा जो त्वचा है, यह भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है हमारे शरीर के जो टेम्परेचर होता है इसको नियंत्रित यानी कंट्रोल करने में। अब नेक्स्ट है उत्सर्जन यानी इमिशन। जब हमारे शरीर की टेम्परेचर ज़्यादा हो जाती है तब स्किन क्या करती है, पसीना के साथ साथ नमक को बाहर निकाल देती है यानी उत्सर्जन कर देता है। उत्सर्जन करने का अर्थ है कि जो भी हमारे शरीर में जो गंदगी है उसे उसको बाहर निकाल देना ही उत्सर्जन कहलाता है, इमिसेशन कहलाता है। तो उत्सर्जन क्या करता है हमारा स्किन, किसको, पसीने यानी स्वेट को और साथ में नमक को। नमक कैसे आप लोग देखिएगा, जब भी आप लोग गर्मी के दिन में जब आप लोग पसीने से भींग गए होते हैं तो आपका जो कपड़ा होता है उस कपड़े के ऊपर व्हाइट व्हाइट निशान लग जाते हैं, तो वो किसका निशान है, वो सॉल्ट यानी नमक का निशान है, जो पसीने के साथ क्या निकलता है, नमक की मात्रा भी हमारे शरीर से बाहर निकालता है। कौन, स्किन यानी त्वचा। तो उत्सर्जन समझ गए। अब है अवशोषण यानी एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन भी करता है हमारा त्वचा। कैसे, देखिए जब ऑयल जो होता है, जब भी हम छोटे बच्चे होते हैं उनको जब माताएं उनको ऑयल लगा, जब उन्हें तेल से मालिश करती है या उनके ऊपर ऑयल का मसाज करती है तो क्या होता है, वो ऑयल क्या होता है, स्किन उसे एब्जॉर्ब कर लेता है। संग संग जैसे मान लीजिए जब कोई भी cream लगाते हैं, जब कोई भी दर्द का medicine जैसे स्प्रे हुआ या फिर कोई cream हुआ, ये क्या करता है, ऑब्जर्व कर लेता है हमारा स्किन और ये मांसपेशियों में भेज देता है एब्जॉर्ब करके। तो ऑयल, cream, medicine ये सब जब लगाते हैं हम लोग जो स्किन पे, त्वचा पे, तो क्या होता है, इसे यह अवशोषण करता है, एब्जॉर्प्शन करता है। तो ये Function of skin आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए हम लोग स्किन के लेयर के बारे में समझते हैं। Layers Of skin यानी जो त्वचा की जो परतें हैं वो कितने भागों में इनकी परतें स्किन जो है यह बटी हुई है। तो जो पहला भाग है Epidermis. Epidermis जो आप लोग देख पा रहे हैं ये जो है Epidermis, यानी जो पहला जो लेयर है इसे हम लोग कहते हैं Epidermis, हिंदी में इसे अधिचर्म कहते हैं। यह त्वचा की बाहरी परत होती है, सबसे बाहरी परत जो होती है ये Epidermis ही होती है, जो आप लोग यहाँ पर चित्र में देख पा रहे हैं। इसी परत में मेलानिन नामक पिगमेंट पाया जाता है। अभी मैंने जो पढ़ाया, जो मेलानिन होता है ये अल्ट्रावायलेट रे को, इसे हमारे स्किन को बचाती है। किससे? स्किन कैंसर से बचाती है। कौन? मेलानिन। और मेलानिन क्या होता है? हमारे रंग को आधारित होता है। जैसे जिसके शरीर में मेलानिन की मात्रा ज़्यादा पाई जाएगी वो अधिक काले होंगे, और जिनके शरीर में मेलानिन की मात्रा कम पाई जाएगी वो गोरे होते हैं।
तो मेलानिन पिगमेंट पिगमेंट किसमें पाया जाता है? Epidermis यानी अधिचर्म में। इस परत में ब्लड नहीं पाया जाता है। आप लोग देखे होंगे जब आपका जो बाहरी जो चमड़ा है वो हल्का सा अगर रगड़ा जाए या घिस जाए दीवार से या किसी चीज से तो उसमें से ब्लड नहीं निकलता है। हल्का सा घिस जाने से इसमें ब्लड नहीं निकलता है क्योंकि इसमें ब्लड वेसल्स पाए ही नहीं जाते हैं। जो Epidermis है इसके अंदर लेयर्स के अंदर ब्लड वेसल्स नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, यानी ब्लड नहीं पाए जाते हैं। इसकी संख्या पाँच है जिसे स्ट्रेटम के नाम से जानते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना जान लीजिए कि इसकी संख्या पाँच है, यानी पांच भागों में इस Epidermis को बांटा गया है। बस आप लोग इतना जानिए Epidermis का कार्य क्या है। यह बाहरी परत होता है और इसी परत में मेलानिन पाया जाता है जो, और क्या होता है इसमें ब्लड नहीं पाया जाता, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जो लेयर है Dermis यानी चर्म। ये जो Dermis आप लोग Derma देख रहे हैं इसे Dermis भी कहते हैं। ये नेक्स्ट जो Epidermis के बाद वाला जो आंतरिक लेयर है इसे Dermis कहते हैं। यह त्वचा का आंतरिक भाग होता है। जितनी भी ग्रंथियां पाई जाती हैं यह सभी इसी Dermis में पाई जाती है। देखिए जो ये Dermis है, Epidermis के जस्ट नीचे वाला जो लेयर होता है इसी में क्या पाया जाता है, ग्रंथियां पाई जाती है। जैसे कौन सी ग्रंथियां, Sweat gland जो पसीने वाली जो ग्रंथियां हैं, सेबेसियस ग्लैंड यानी जो तैलीय पदार्थ ग्रंथि है, यह तैलीय पदार्थ ग्रंथि जैसे सीबम होता है इसका निर्माण करती है जो त्वचा को चिकना बनाता है। सीबम ही क्या करता है, सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी का संश्लेषण करता है यानी निर्माण करता है हमारे स्किन में। और जो श्वेत यानी जो पसीने वाली जो ग्रंथि है ये क्या करती है, इसका अर्थ होता है पसीना, श्वेत ग्रंथि यानी पसीने वाली ग्रंथि, ये क्या करती है, पसीना का उत्सर्जन करती है। हमारे शरीर से जो स्वेट निकलता है ये ग्रंथि कहाँ पाई जाती है, Dermis में। अब हमारे शरीर पर जो भी बाल या रोम पाए जाते हैं, जो हमारे स्किन पर देख सकते हैं आप लोग, जो रोम निकले होते हैं, जैसे ये बाल देखिए निकला हुआ है, इस बाल का जो रूट होता है यह किसमें होता है, Dermis में होता है। Dermis से इसका रूट जमा हुआ रहता है, यानी इसका रूट जो होता है Dermis में ही होता है। ये जो आप लोग देख पा रहे हैं इस दूसरे जो आंतरिक लेयर है ये Dermis, इसी में रोम हो या किसी का हेयर हो, जैसे शरीर में जो स्किन पर हेयर होता है ये Dermis में ही इसका रूट होता है और ये आगे की तरफ हमारे शरीर के बाहर निकला हुआ रहता है, जो आप लोग यहाँ पर चित्र में देख पा रहे होंगे। ये हेयर का शाफ्ट है, ठीक है, और ये हेयर रूट है, ठीक है। उद्योग में जो चमड़ा उद्योग होता है, चमड़ा का जो फैक्ट्री होता है, उसमें जानवरों के त्वचा का आंतरिक भाग Dermis को ही प्रयोग में लाया जाता है। जो आप लोग देखे होंगे जो जानवरों के चमड़े से, यानी गाय के चमड़े से, भैंस के चमड़े से, अलग-अलग गेंडे के चमड़े से क्या होता है, अलग-अलग तरह की वस्तुएं बनाई जाती है, जैसे जूता, लेदर का बेल्ट, पर्स इत्यादि, ये सब बनाया जाता है। तो ये आंतरिक भाग का जो ये Dermis होता है, इस Dermis वाले लेयर से ही ये जो उद्योग, चमड़ा उद्योग होता है, जो फैक्ट्री होता है चमड़ा का, उसमें इसी का उपयोग किया जाता है। जानवरों का जो ये Dermis होता है, इसी से जूता, बेल्ट, पर्स, तरह तरह की चीजें जो चमड़ा की बनती है, ये Dermis का ही उपयोग किया जाता है। तो I hope आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि ये Dermis आंतरिक भाग में क्या-क्या पाई जाती है। इसमें तो पहला ग्रंथियां पाई जाती है जो तैलीय पदार्थ ग्रंथि है, और एक श्वेत ग्रंथि यानी जो पसीने हमारे शरीर से निकालती है, ये ग्रंथियां इसी में पाई जाती है। संग संग इसमें क्या होता है, इसमें हेयर यानी जो रोम होता है या बाल होता है, इसी का, इसी का जड़ इसमें से ही निकला हुआ रहता है। अब हम लोग देखते हैं ये Dermis के नीचे वाला जो लेयर है उसे हम लोग Fat यानी वसा कहते हैं, ये Hypodermis भी कहते हैं। Hypodermis क्या होता है, ये एक तरह का Fat है, जो हम लोग Fat हमारे शरीर में जो वसा होता है यह Dermis के बाद Fat पाया जाता है। Dermis के नीचे Fat पाया जाता है। यह Fat हमारे शरीर के पर बाहरी चोट से हमारे शरीर के अंगों की रक्षा करती है। जब भी हमें ज़्यादा चोट लगती है तो ये कौन बचाता है, हमारे शरीर के जो आंतरिक अंग है इसको रक्षा कौन कर देता है, तो ये Fat जो होता है, यह Fat है, यही हमारे बाहरी चोट को बच से हमारे अंग को बचाता है। इसका कार्य क्या करता है, ये बाहरी चोट को बचाता है। कौन, जो Fat होता है यही। Dermis के नीचे जो ये Fat पाया जाता है ये हमारे शरीर पर बाहरी चोट से ही बचाता है, यानी अंगों की रक्षा करता है। एक बात जानते हैं जो आप लोग नोटिस किए होंगे कि बुढ़ापे के समय में शरीर में Fat की मात्रा कम हो जाती है, त्वचा पर झुर्रियाँ पड़ने लगती है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा कि बुढ़ापे के समय में बुढ़ापे के समय में मनुष्यों पर चेहरे पर झुर्रियाँ क्यों पड़ने लगती है, क्योंकि ये जो Fat होता है ये अंदर से उठा के रखता है हमारे स्किन को, यानी बहुत ही अंदर से ऊपर की ओर ठेल के रखता है। जब ये Fat जब गल जाता है बुढ़ापे के समय में तो ये नीचे दब जाती है, जिससे क्या कर होती है, स्किन में झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। तो Fat की मात्रा कम हो जाने से बुढ़ापे में, वृद्ध अवस्था में झुर्रियाँ पड़ने लगती है स्किन पे। तो I hope आप लोग इतना समझ गए। अब हम लोग समझते हैं रिमार्क में क्या है। त्वचा की मोटाई 0.5 mm से 2 mm तक होती है। जो हमारे त्वचा की जो मोटाई होती है, जो इसका कितना थिकनेस होता है, यह 0.5 mm से 2 mm तक इसका मोटाई होता है। हमारे आँख की पलकों की जो त्वचा होती है यह सबसे पतली होती है। आँख का जो आप लोग पलक देख रहे हैं, इसे स्पर्श करके देखिएगा कि ये कितनी पतली है। तो आँख की जो पलक है ये सबसे पतली त्वचा है, सबसे पतली स्किन है। तथा जो हथेली और जो पैर का जो तलवा होता है, एड़ी का पास में जो तलवा होता है, यह त्वचा सबसे मोटी होती है। तो हथेली और तलवे की त्वचा सबसे मोटी होती है और आंख का जो पलक होता है इसकी त्वचा सबसे पतली होती है।
तो आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब देखते हैं फाइनल क्या है। सबसे ऊपर जो लेयर होता है हमारा स्किन का वो होता है Epidermis, जो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये जो Epidermis है यहाँ पर सबसे बाहरी परत होता है। इसके जस्ट नीचे Dermis पाया जाता है और इसके नीचे Hypodermis यानी Fat, जिसे Hypodermis कहते हैं, और इसके नीचे, इस Fat के नीचे मसल पाई जाती है यानी मांसपेशियां पाई जाती है, और इस मांसपेशियां के नीचे क्या पाए जाते हैं, बोन्स पाए जाते हैं। तो इस लेयर को आप लोग समझ गए होंगे। सबसे बाहरी परत है Epidermis, उसके आंतरिक जो परत है वो है Dermis, और उससे नीचे पाया जाता है आंतरिक में Fat, और सबसे नीचे पाया जाता है मसल। तो आप लोग स्किन के बारे में अच्छे से आप लोग समझ गए होंगे। आज के इस क्लास में क्लास के साथ जो सेंस ऑर्गन का टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है, जिसमें पांचों sense organ eyes, ears, nose, tongue and skin के बारे में आज डिटेल से डिस्कशन किए हैं, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उन सभी क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। आई होप आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं न्यू क्लास में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।